Hello friends, welcome to himquery. तो आज हम बात करेंगे SPU Mandi BSc BCom first year result के बारे में, जो दोबारा अनाउंस होगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और चैनल पर नए हैं तो चैनल को करें सब्सक्राइब और वीडियो को शेयर करना ना भूले। सरदार पटेल यूनिवर्सिटी में यूजी कक्षाओं के परिणामों में कम प्रतिशतता को देखते हुए pro vice chancellor professor Anupama Singh ने परीक्षा नियंत्रक के मॉडरेशन के प्रस्ताव को अनुमोदित करते हुए एक मॉडरेशन समिति का गठन किया है। मॉडरेशन समिति यूजी कक्षाओं बीए, बीएससी और बीकॉम के परीक्षा सत्र मई जून दो शून्य दो तीन के परिणामों में की जाने वाली मॉडरेशन के लिए अपनी रिपोर्ट प्रो वीसी को जल्द से जल्द प्रस्तुत करेगी। मॉडरेशन कमेटी की रिपोर्ट के अनुसार परीक्षा परिणामों में संशोधन किया जाएगा। कमेटी में प्रो राजेश, डॉक्टर विनय पंडित को शामिल किया गया है। कमेटी अब पता करेगी कि आखिर कम प्रतिशत आने के कारण क्या हैं, कितने ग्रेस मार्क्स की जरूरत है, रिअपियर होने के कारण क्या हैं या फिर अधिक टफ मार्किंग तो नहीं की जा रही है। तीन अक्टूबर से पहले ही यह कमेटी अपनी रिपोर्ट जारी करेगी। कमेटी ने इस पर कार्य करना शुरू कर दिया है। एसपीयू के परीक्षा नियंत्रक सुनील वर्मा ने कहा कि कमेटी की रिपोर्ट के बाद अन्य परिणाम भी जल्द घोषित किए जाएंगे। एसपीयू ने बीएससी प्रथम साल का परीक्षा परिणाम कार्ड पर कम अंकों के स्थान पर अधिक अंकों के प्रकाशित हो जाने की गलती के चलते रोका गया था। जानकारी के मुताबिक परीक्षा नियंत्रक ने इस बात को देखते हुए तुरंत परिणाम पर रोक लगा दी और गलती को सुधारा गया है। अब मॉडरेशन कमेटी भी इसकी जांच करेगी। इसके बाद परीक्षा परिणाम को घोषित किया जाएगा। परीक्षा नियंत्रक ई सुनील वर्मा ने कहा कि अब तीन या चार अक्टूबर तक परिणाम को घोषित कर दिया जाएगा। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें Instagram पर भी फॉलो करें, जिसका लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। Thanks for watching.